रिवाडी शेयर के पोशिला के मारल टाउन में स्वन जैन्ती पार्क इस्तित श्री रादा किरिशन सनातन धर्म मंदिर में होगा भववे श्री किरिशन जन्मस्ट में महोसव का आयोजन हर वर्ष की भाती इस वर्ष भी मालल टाउन इस्तित श्री राधा कृषिन सनातन धर्म मंदर के परागण में श्री कृषिन जन्मत सो का विशेश रूप से महुसाव मनाया दा रहा है आपको बता दे कि इस वर्ष भी एशिया फेमस बंटी तिलगधारी गुरुप दोरा बेतरिन सुन्दर जाकियों वे कारेकरम का आयोजन किया जाएगा मंदर कमेटी के सदस से श्री केशल चोधरी उर्फ बिट्टू ने बताया कि हर वर्ष की भाती इस वर्ष भी भवे रूप से श्री कृषिन जन्मवस्टमी का आयोजन रादा कृषिन सनातन धर्म मंदर में किया जा रहा है जिसमें एशिया की नंबर बन भजन मंदली कारे पेश करेगी उन्होंने का कि इस वर्ष विशेश तोर से छोटे बच्चों के लिए जो की रादा कृषिन बनकर तयार होकर आते हैं उनके लिए सेल्फी पॉइंट का आयोजन करवाया जा रहा है जहां पर बच्चे फोटो खिचवा सकते हैं साथ ही उन्होंने अभी भाव को से अपील की जो चाते हैं उनके बच्चे स्टेज पर पर्फोर्मेंस करें वे अविभावक अपने बच्चों के नाम वे पैंड्राइव जिस भी भजन या गीत पर बच्चे पर्फोर्मेंस करना चाहें वे मंदिर के पंडीजी को सोमवर्दोपहर दो बजे तक जमा दे ताकि बच्चों को पर्फोर्मेंस करने में कोई परिशानी का सामना ना करना पड़े केशव चोदरी ने आगे बताया कि इस वर्ष विशेश तोर पर चपन भोग का आयोजन किया जा रहा है रिवाडि शेहर वास्यों के लिए इस वर्ष शिरिकृषिन जनमोसव पर च यार करवाया जा रहा है आप देखते हैं कि हर्षुअलाज के साथ जनव अश्मी का परों माता है और इस बार भी शोरादा किशिनमंदरी कम्ीटी ने निर lata किया है कि इस बार और भी हर्षुअलाज से हम् इस कारेकरण को जनव अश्मी को मनाएंगे और इस बार हमने 56 बोग की जो फिजेश वहसता है और वो सब आप लोग देखेंगे और इस बार बेहतरी गुरूप जो सोनिया जो गुरूप है वो हर साल आता है और इस बार खास कर हमने छोटे बच्चों के लिए जो कुष्ण के गुरूप में त्यार हो गयाते हैं उनके लिए हमने इस बार सैल्फी पॉइट भी बुनाए हैं कोई अपने बच्चे को लेकर आता है वी कोई सैल्फी पॉइट चाहिए फोटों कहा करवाएगा और मैं साथ-साथ आपके प्रेस्टों के माधिनम से एक और भी संदेश जाना चाहूँगा परसों का जो कारेकरम है इस्टेज के कारेकरम पे जो भी परिवार अपने बच्चों से परफोर्मेंस कराना चाहता है मैं उनसे निवेदेन करूँगा कि परसों दो बजे तक वो अपने बच्चे का नाम और पेंडराई जिस पर भी भजन या उस पर भी काम करना चाहता है वो परसों दो बजे तक हमारे मंदिर में पंड़ा जी को अपना नाम और मोबाइल लंबर और वो सब उसको यहां दे जाए क्योंकि एट ए टाइम उसी समय कई बार संगीत का पुराम कोला लंबा होता है हमारे को स्टेज का पुराम भी देखना होता है हमारी कमेटी ने यही फैसला किया है कि एट ए टाइम से कोई भी हो उसी समय उन्हें लेकर उसको स्टेज में कोई परफोर्मेंस नहीं कराई जाएगी और हम यहीं आगरे करते हैं दुबारा सभी धरम प्रेमियों से कि जो भी बच्चा परफोर्श करना चाहे वह अपना इ अब अब यहां ऊब हमें देखते हैं और पूरा रिवाडी शेर और आब आपको पता दे इसकारे करम को लाइब भी धिखाय जाएगा जो भक जरते घर से भी देख सकते हैं